आज हम बना रहे हैं idli sambhar. बहुत आसान तरीके से बनाएँगे। मेरे पास एक कमेंट्स आया था कि बाहर पढ़ने वाले बच्चे हैं कि हम बाहर पढ़ रहे हैं और हमें idli sambhar बनाना है और आप आसान तरीके से बनाना बताइए जो हम बना सके कम सामान में। तो आज हम वही रेसिपी आपके साथ में शेयर कर रहे हैं कि बहुत ही आसान तरीके से हम ये idli sambhar की रेसिपी बना के आपके साथ शेयर करेंगे। तो हेलो दोस्तों, kavya kitchen में आप सभी का स्वागत। आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो चलिए हम बनाते हैं idli sambhar. चार लोगों के लिए हमने सांभर बनाने के लिए हमने एक कटोरी अरहर की दाल को भिगा के रख दिया था बीस से पच्चीस मिनट के लिए। दाल को धुल के हमने कुकर में डाल दिया। इसमें मीडियम साइज़ की लौकी डाली, चार हमने देसी टमाटर डाले हैं, दो हमने प्याज छील के कट करके डाले हैं और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे। और इसमें हम दो से तीन स्पून के करीब हम इसमें डाल रहे हैं सांभर मसाला। बाकी हमें इसमें कुछ भी नहीं डालना। बाकी अगर आप सब्जियां चाहो तो और भी ऐड कर सकते हो इसके अंदर। पर मेरे पास में इस टाइम में लौकी टमाटर था तो हमने वही डाला है। और उसके बाद इसमें एक गिलास पानी डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। उसके बाद हम इसको चढ़ा देंगे। दो से तीन सीटी आने तक ये सांभर काफ़ी अच्छे से पक जाता है। मगर आप सब्जी इसमें और भी ऐड कर सकते हो। मैं मेरे पास पहली बार तो लौकी टमाटर ही था इस टाइम में और बच्चे बहुत ज़्यादा सब्जियां नहीं सांभर में खाते हैं तो इसलिए हमने लौकी टमाटर डाला। इसको दो से तीन सीटी आने तक अच्छे से पका लेंगे। इधर जो सूजी हमने दही में सू, सूजी को दही और नमक डाल करके भिगा के रख दिया था दस मिनट के लिए। सूजी अच्छे से भीग गई है तो इसको हम क्या करेंगे, अच्छे से पहले हमने मिक्स कर दिया। इधर हमने इडली स्टैंड लिया, इसमें हल्का हल्का सा ग्रीस कर देना ऑयल से ताकि जो सूजी है चिपके ना। सारी इडली जो स्टैंड हमने अच्छे से ग्रीस कर दिए। और उसमें जितना जो सूजी बैटर है एक एक स्पून डालेंगे। तो इसको अच्छा सा सॉफ्ट बनाने के लिए हमने एक एक स्पून इसमें हमने डाला इनो इनो फ्रूट साल्ट डाल करके अच्छे से मिक्स कर देंगे। इनो जब हम डालेंगे जब हमें सूजी जो इडली है बनानी होगी, पहले से हमें इनो डाल के नहीं रखना है, ये ध्यान रखिएगा। तो सूजी को हमने अच्छे से इनो में मिक्स कर दिया है। और एक एक स्पून हम इस जो इडली स्टैंड है इसमें डाल करके सारे को हम अच्छे से रख लेंगे, क्योंकि हमें हमारे पास इडली मेकर नहीं है स्टीमर, तो हम इसको भगोने में ही बनाएंगे। क्योंकि बहुत लोग होते हैं जो बच्चे बाहर रह रहे हैं उनके पास अगर ये इडली स्टैंड भी नहीं है तो आप कटोरी में बना सकते हो। कटोरी में जो आप ये बैटर रख करके उसके पानी में आप इसको पका सकते हो। तो इस टाइप से हमने देखिए भगोने में रख दिया और ढक करके पंद्रह मिनट के लिए इसको हम पका लेंगे। तो दस मिनट हो गए करीब करीब, हम एक बार इसको चेक कर ले रहे हैं कि इडली पकी कि नहीं। और इधर जो सांभर है वो पक गया था, गैस की फ्लेम हमने ऑफ कर दी थी। तो थोड़ी सी अभी हमें लग रही है कि इडली और पकानी है तो इसको हम ढक करके फिर से पका ले रहे हैं। ये दस मिनट के अंदर इडली जो बन के अच्छे से तैयार हो जाती है और ये सांभर अच्छे से पक गया। आज ना बारिश बहुत तेज़ हो रही थी तो हम करी पत्ता में लाना था, खैर करी पत्ता हम लेकर के सांभर को हम चेक कर ले रहे हैं। सांभर अपने आप से इसमें हमने सीटी इसकी नहीं निकाली है तो सांभर में देखिए काफ़ी अच्छे से कलर भी इसका आ गया। इसमें बहुत ज़्यादा हमने मसाले भी नहीं डाले थे।
और उसके बाद में देखिए इसमें लौकी और जो टमाटर था अच्छे से गल गया है। टमाटर हमने छोटे छोटे पीस में कट करके डाले। आप टमाटर खट्टे इसलिए हमने इमली का पल्प नहीं डाला है। अगर आप इमली का चाहो तो पल्प डाल सकते हो, क्योंकि टमाटर खट्टे थे तो हमने नहीं डाला। इधर हम तड़का बना रहे हैं तो तड़के के लिए हमने ऑयल में हमने डाल दिया है चने की दाल, उड़द की दाल, इसमें डाला हमने राई और इसको सबको अच्छे से हम पहले पका लेंगे। तो हमने इसमें डाल दिया सूखी वाली लाल मिर्च डाली है और उसके इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा इसमें हींग डालेंगे, करी पत्ता डाल दे रहे हैं, फ्रेश ताज़ा करी पत्ता हमने डाला, थोड़ी सी हम इसमें हींग डालेंगे। तड़का जब अच्छे से पक गया तो इसके अंदर हम तड़का लगा देंगे। तड़का लगाने से ना सांभर का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। तो इस टाइप से तड़का लगा के हम रख दे रहे हैं, ढक करके इसको हमने रख दिया था। और जब हम तुरंत तड़का लगाने के बाद हमें इसे खोलना नहीं है, दो मिनट के लिए रख देना है। उसके बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए सांभर का कलर भी बहुत अच्छा आ गया है और काफ़ी अच्छे सांभर बन गया, बहुत ही कम चीज़ों में बन के तैयार हुआ है। और इधर इडली है, इडली भी अच्छे से पक गई, काफ़ी देखिए फूली फूली सी इडली बनी है। तो इस इडली निकाल के हम रख देंगे। हल्का सा जब ठंडा हो जाएगा ना तब हम इडली निकालेंगे। तो देखिए हल्का सा गुनगुनी है तो मैं निकाले तो देखिए सारी इडली जो है एकदम सॉफ्ट बनी है और बिल्कुल भी चीपक नहीं रही है। तो ये देखिए जब हम वो लगाते हैं ना ऑयल से ग्रीस करने से क्या होता है कि जो इडली है चिपकती नहीं। तो आप कटोरी में भी अगर इडली बना रहे हो तो उसमें भी हल्का सा ग्रीस कर दीजिए, आप कटोरी में भी बना सकते हो। ऐसा नहीं कि आप इडली मेकर में मतलब बनाइए, इडली का सांचा नहीं अगर आपके पास में तो इडली नहीं बना सकते, आप छोटी छोटी कटोरियों में बना सकते हो या बड़ी सी प्लेट हो उसमें आप बना के उसको पीस में कट कर सकते हो। तो इसको हम देखिए सर्व कर रहे हैं। तो ये सांभर हमने और साथ में हमने नारियल की चटनी सर्व की है। तो नारियल चटनी हमने पहले से बना के रखी है, इसकी वीडियो मैंने अपने चैनल पे शेयर भी की है। ये इडली और सांभर बन के तैयार हो गया, बहुत ही आसान तरीके से बना है। I hope आप सभी को ये वीडियो पसंद आएगी और बहुत आसानी से जो सांभर इडली बन के तैयार हुआ है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए।